अस्सलाम आज हमारा टॉपिक है teeth. जो teeth होते हैं, इसका मतलब होता है हमारे दांत। तो जो teeth है हमारी, ये भी हमारी body का एक हिस्सा ही है। और अब आज हम पढ़ेंगे कि दांत कौन कौन से होते हैं, कौन से दांतों का क्या काम होता है, कितने जो हैं दांतों के टाइप्स हैं। तो जो हमारे दांत होते हैं, सबसे पहले इसका काम हमें पता होना चाहिए कि इनका काम क्या है। तो हमारे दांतों का काम क्या होता है? ब्रेक डाउन का काम होता है, तोड़ने का काम होता है। जब हम कोई निवाला अपने मुंह में डालते हैं तो हम अपने mouth में जो है हमारे teeth जो होते हैं वो ब्रेक डाउन करना, उस निवाले को तोड़ना शुरू करते हैं और वो उनको तोड़ के स्मॉल पीसेस में चेंज कर देते हैं। बड़े निवाले को स्मॉल पीसेस में तोड़ते हैं, चेंज करते हैं। और जब हम खाना खा रहे होते हैं तब उस टाइमिंग में हमें फ़ील हो रहा होता है कि हमने बड़ा निवाला लिया, उसको हमारे दांतों ने क्या किया, ब्रेक डाउन करके स्मॉल पीसेस में चेंज कर दिया। तो ये तोड़ने का काम किसने किया? तो ये तोड़ने का काम हमारे दांतों ने किया और हमारी जा ने किया। अब जाज किसे कहते हैं? जा यानी कि जबड़ा, ठीक है। ये जो पेयर्स में हमारे दांत होते हैं, ये सारे दांतों को मिला के जो है जाज कहा जाता है। अब हमारे जाने, हमारे यानी कि दांतों ने, पूरे कंप्लीट दांतों ने हमारे खाने को तोड़ा। इस इसमें साथ ही हमारा जो है मसल्स इस्तेमाल होती हैं। अब आपको पता है कि जो है हमारे दांत जो हैं, हमारी जाज जो है वो मसल्स में लगी हुई हैं, तो ऊपर जो है मसल्स होती हैं। तो मसल्स हमने पहले पढ़ा है कि मसल जो है हमारी मूव करवाने में मदद करती है। तो यहाँ पे भी मसल्स ने हमारी जो जा है उसको मूव करना में हमारी मसल्स ने मदद की और फिर हमारी जा ने यानी कि हमारे दांतों ने उस खाने को तोड़ दिया। अब आते हैं कि दांत में दो पार्ट बहुत अहम होते हैं। पहला है हमारा क्राउन और दूसरा हमारे दांत का पार्ट होता है रूट। ये पहला और ये दूसरा, दो हिस्से होते हैं दांतों के।
अब जो क्राउन है ये हमारे दांतों के ऊपर वाला हिस्सा होता है। जब आप अपना mouth जो ओपन करेंगे तो आप दांतों के ऊपर वाला ऊपरा हिस्सा आपको नज़र आएगा, उसे क्राउन कहा जाता है। और दूसरा पार्ट जो होता है हमारा होता है रूट। और रूट जो है हमारे दांतों को, हमारे दांतों वाली बोन को जो है उनकी जड़ होती है, उन जड़ों से उसको मजबूत करके रखती है। वो दूसरा पार्ट हमारा जो होता है रूट होता है। रूट का काम होल्ड करना होता है। अब जो हमारा क्राउन है ये जो है एक नॉन लिविंग सबस्टेंस से बना हुआ होता है और उस नॉन लिविंग सबस्टेंस को बुलाया जाता है एनामल नाम से। अब ये जो एनामल है सबस्टेंस है जिससे हमारा क्राउन बना हुआ होता है, ये जो सबस्टेंस है बहुत ही हार्ड होता है। ठीक है, ये एनामल जो सबस्टेंस है ये हार्ड होता है और ये हमारे जो क्राउन होते हैं दांतों के ये एनामल से बने हुए होते हैं और ये हार्ड सबस्टेंस है हमारे इसका। और क्यों है? ताकि ये जो एनामल है ये हमारे दांत के ऊपर हिस्सा जो है इससे कवर किया होता है एनामल से, ताकि दांत जो है महफूज रहा जा सके। और ये उसकी यानी कि ऊपर की हम जैसे कवरिंग कह सकते हैं, ऊपर वाली जो कवरिंग है वो एनामल की क्राउन की बनी हुई होती है। अब फर्दर चलते हैं कि teeth के टाइप्स कितने होते हैं। तो जो teeth के टाइप्स होते हैं वो फोर होते हैं मेनली। अब आप ये जानते हैं कि वो फोर जो है कौन-कौन से टाइप्स हैं। पहला है हमारा इंसीजर, इन सीजर्स। दूसरे हैं हमारे कैनियंस, और इसके बाद है हमारी pre molars and last is molars. दांतों के नाम है, कौन से जो है दांतों का क्या काम होता है, कौन सी शेप होती है, ताकि हमें पता चले कि ये इंसीजर्स जो है teeth हैं, ये केनियन है, ये प्रीमोलर्स हैं and these are the molars. तो पहला है हमारा इंसीजर। अब इंसीजर्स जो है नुकीले टाइप हमारे दांत होते हैं। इन दांतों का काम क्या होता है? कटिंग करने का काम होता है, ताकि ये हम जो फूड खा रहे हैं उनको क्लीनली कट कर सके। उसके बाद है केनियंस। तो केनियंस कौन से होते हैं? तो ये पॉइंटेड होते हैं।
जब हम ये हमारी जो है बाइटिंग करने में, किसी भी चीज़ को बाइट करने में हमारी आ, मदद करते हैं। लेकिन ये केनियंस कुछ एनिमल्स के जो हैं दांत भी केनियन होते हैं और वो जो एनिमल होते हैं जैसे कि डॉग है हमारा, तो ये क्या करते हैं, ये इनके पास भी केनियन teeth होते हैं और ये फिर अपने जो है प्री को यानी अपने दुश्मन को क्या करते हैं, जो जो चीज़ें खाते हैं उनको कैच करते हैं और उनको टीयरिंग में मदद करते हैं ताकि उनका जो गोश्त है उनको चीर फाड़ के वो आराम से पकड़ के और फिर खा सकें। तो human के भी कुछ दांत केनियन होते हैं, लेकिन वो human जो है वो बाइटिंग के लिए यूज़ करते हैं, याद रखिएगा। और अगर एनिमल की बात की जाए तो एनिमल कैचिंग और उनको टीयरिंग करने में। उसके बाद है प्री मोलर्स। अब जो प्री प्री मोलर्स या फिर मोलर्स जो होती हैं इनका फ्लैट क्राउन होता है। अब क्राउन हमने पढ़ा है, दांत का ऊपरी वाला हिस्सा जो होता है वो क्राउन होता है। ऊपर हमने पढ़ा था कि क्राउन कौन सा है और क्राउन का काम क्या है और क्राउन जो है किस चीज़ से बना हुआ होता है। तो दांत का ये ऊपरी हिस्सा जिससे हम खाना चबा रहे होते हैं ऊपर वाला, ये क्राउन कहलाता है। और ये जो जड़ें हैं इनकी, रूट्स हैं, ये रूट्स जो हैं हमारी अंदर लगी हुई होती हैं ताकि हमारा दांत मजबूती से खड़ा रहा जा सके। और ये जो हमारी मोलर्स और प्री मोलर्स होती हैं ये हमारे खाने को जो है च्यू करने में और ग्राइंड करने में, ग्राइंड जैसे मशीन में कोई चीज़ हम डाल के ग्राइंड करते हैं, इसी तरह ही ये नेचुरली जो है प्री मोलर्स और मोलर्स अल्लाह पाक ने हमारे mouth में डाले हैं एज अ मशीन ताकि हम अपने खाने को च्यू और ग्राइंड कर सकें। साथ साथ मेरी वीडियो को लाइक करना है and don't forget to press bell icon to subscribe my channel for more videos. अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर आप लोगों ने पहले ही सब्सक्राइब किया हुआ है तो thank you so much. Till then stay connected, keep learning. अल्लाह हाफिज़।